नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करेंगे herpesvirus का इन्फेक्शन किस प्रकार से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के अंदर ट्रांसफ़र हो सकता है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी herpesvirus के transmission से जुड़ा। बात करें Herpes Simplex Virus 1 की, तो यह वायरस जो है वो प्राइमरली यानी प्रमुख रूप से सलाइवा के सहारे ट्रांसफ़र करता है और वहीं HSV 2 जो है ये सेक्सुअली कांटेक्ट के द्वारा ट्रांसफ़र होता है। ओरल जेनाइटल सेक्सुअल एक्टिविटी की बात करें तो अगर कोई, अ, अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल बिहेवियर रखता है या ओरल सेक्सुअल बिहेवियर रखता है या किस करने के दौरान भी HSV 1 infection जो है वो ट्रांसफ़र हो सकता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में। वहीं बात करें HSV 2 virus की, तो यह सेक्सुअल कांटेक्ट के दौरान एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के अंदर ट्रांसफ़र होने वाली बीमारी है। कई बार HSV 1 infection जो है वो जेनाइटल्स के अंदर, HSV 2 lesions जो है वो ओरल कैविटी के अंदर भी ट्रांसफ़र हो सकता है 10 से 20 परसेंटेज केसेस में। तो इस वीडियो में आपने transmission के बारे में जाना, कृपया करके वीडियो को शेयर करें।